नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. आज हम लोग इस वीडियो में QUAD यानी क्वाड सम्मेलन के बारे में जानेंगे, जिसमें चार देश सम्मिलित हैं, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा के निमंत्रण पर टोक्यो पहुंचे। इसका मतलब ये है कि इस बार का क्वाड सम्मेलन टोक्यो, जापान में सम्मिलित हुआ है। अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं, जिनका नाम है एंथनी अल्बनीज। इन्होंने भी इस सम्मेलन में शिरकत किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनको बधाई भी दी इस मामले को लेकर। और QUAD में कई मुद्दों पर चर्चा हुई और बहुत सारे दस्तावेजों पर हस्ताक्षर भी किए गए। तो हम लोग आज इसी क्वाड सम्मेलन के बारे में जानेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि QUAD में चार देश हैं, जिसमें अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जापान गए और उन्होंने 40 घंटे में लगातार 23 अलग-अलग बैठकें की, जिसमें दुनिया के तीन बड़े नेता यानी कि ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान के नेताओं से बात की। QUAD की जो शुरुआत है वो 2007 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने अमेरिका के उपराष्ट्रपति डिक चेनी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री जॉन हावर्ड और भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जो उस समय थे, इनके सहयोग से शुरू हुई थी। ये चारों देशों के बीच एक अनौपचारिक रणनीति मंच है, जो कि सदस्य देशों के बीच एक अर्ध-नियमित शिखर सम्मेलन जिसमें सूचना का आदान-प्रदान किया जाता है, यानी इन चारों देशों के सैन्य अभ्यास भी इसमें सम्मिलित हैं। जो QUAD का मेन उद्देश्य है ना, वो वैध और महत्वपूर्ण हितों वाले सभी देशों की सुरक्षा और आर्थिक हितों को आगे बढ़ाना है। भारत प्रशांत क्षेत्र में महत्वपूर्ण समुद्री मार्गों को किसी भी प्रभाव, विशेषकर चीन से मुक्त रखने के लिए एक नई रणनीति विकसित करना है। हिंद महासागर में चीन नौसेना की बढ़ती उपस्थिति के कारण ये आवश्यक हो गया था। इसलिए इस समय आप देख रहे होंगे कि 2007 की अपेक्षा इस समय QUAD काफ़ी चर्चा में है। QUAD के फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है QUADRILATERAL SECURITY DIALOGUE। आप तो जानते ही हैं कि पिछले दो दशकों में चीन ने लगातार कोशिश की है कि एशियाई महाद्वीप में और खासकर समुद्री क्षेत्र में वह अपना दबदबा कायम रख सके। इसी क्रम में उसने पूरे साउथ चाइना सी पर दो दावा ठोक रखा है। कई इलाकों में विवादित क्षेत्रों पर कब्जा भी कर लिया है। यही वजह है कि चीन को नियंत्रित करने के लिए जापान और अमेरिका ने भारत और ऑस्ट्रेलिया को इस गठबंधन में शामिल किया था। QUAD संगठन का मकसद है कि महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग किसी भी तरह से राजनीतिक और सैन्य दबाव से मुक्त रहे। इसके अलावा हिंद प्रशांत क्षेत्र को स्वतंत्र और खुला रखने के साथ-साथ साइबर सुरक्षा भी प्रदान की जाए, समुद्री सुरक्षा भी प्रदान की जाए और आपदा राहत, जलवायु परिवर्तन जैसे मुद्दों का भी इस पर संगठन काम करता है।
इसी वजह से कहा जाता है कि QUAD रणनीतिक तौर पर चीन के आर्थिक और सैन्य क्षेत्र में उभार को काउंटर करता है। यही वजह है कि यह गठबंधन भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। चीन का भारत के साथ लंबे समय से सीमा विवाद चल रहा है। ऐसे में अगर सीमा पर उसकी आक्रामकता ज़्यादा बढ़ती है तो उसे रोकने के लिए भारत QUAD के अन्य देशों की मदद ले सकता है। अब जब QUAD चीन के खिलाफ इतना काम करता ही है तो चीन को ज़रूर दिक्कत होगी QUAD से, क्योंकि ये चारों देश सैन्य क्षेत्र में काफ़ी मजबूत है। नेवी के मामले में भी चीन इन चारों देशों से हर तरफ से घिरा रहता है। यही वजह है कि चीन को कभी भी इस संगठन का मोटो पसंद नहीं आता। इसीलिए चाइना ने कई बार आरोप भी लगाया है कि QUAD उसके हितों को नुकसान पहुंचाने के लिए काम करता है। असल में देखा जाए तो QUAD से चीन को इतनी दिक्कत नहीं है, लेकिन QUAD में भारत के जुड़े रहने से चाइना को सबसे ज़्यादा दिक्कत है, क्योंकि चाइना को डर है कि अगर भारत अन्य महाशक्तियों के साथ गठबंधन बनाता है तो वह भविष्य में उसके लिए बड़ी समस्या खड़ी कर सकता है। इस बार की summit में कई बातें हुई, लेकिन फोकस इस बार इंडो पैसिफिक रीजन में चीन के दबदबे को कम करने पर ही रहा। QUAD के मंच पर चीन का नाम नहीं लिया गया, लेकिन इसमें शामिल देशों के प्रमुखों ने जो कहा उनका संदेश साफ था कि चीन अपनी हद में रहे, दादागिरी से बचे और मनमानी करने से भी बाज आए। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने इशारों इशारों में चीन से कहा है कि QUAD दिखावे वाली चीज़ नहीं है, हम यहाँ ठोस काम करने के लिए आए हैं, QUAD देश इंडो पैसिफिक रीजन की शक्ति है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बातों में भी चीन के लिए मैसेज छिपा था। मोदी ने कहा कि QUAD इंडो पैसिफिक रीजन में कंस्ट्रक्टिव एजेंडे के साथ आगे बढ़ रहा है। QUAD ने इंडो पैसिफिक क्षेत्र में शांति, समृद्धि और स्थिरता सुनिश्चित की है।
योर एक्सेलेंसीज, प्रधानमंत्री किशिदा, प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीजी और राष्ट्रपति बाइडेन, प्रधानमंत्री किशिदा, आपके शानदार आतिथ्य के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज टोक्यो में मित्रों के बीच होना मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। मैं सबसे पहले प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीजी चुनाव में विजय के लिए आपको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। शपथ लेने के 24 घंटे के बाद ही आपका हमारे बीच होना QUAD मित्रता की ताकत और इसके प्रति आपकी प्रतिबद्धता को दिखाता है। एक्सेलेंसीज, इतने कम समय में QUAD समूह ने विश्व पटल पर एक महत्वपूर्ण स्थान बना लिया है। आज QUAD का स्कोप व्यापक हो गया है और स्वरूप प्रभावी हो गया है। हमारा आपसी विश्वास, हमारा डिटर्मिनेशन लोकतांत्रिक शक्तियों को नई ऊर्जा और उत्साह दे रहा है। QUAD के स्तर पर हमारे आपसी सहयोग से एक फ्री, ओपन और इंक्लूसिव इंडो पैसिफिक क्षेत्र को प्रोत्साहन मिल रहा है, जो हम सभी का साझा उद्देश्य है। कोविड 19 की विपरीत परिस्थितियों के बावजूद हमने vaccine delivery, climate action, supply chain resilience, disaster response और आर्थिक सहयोग जैसे कई क्षेत्रों में आपसी समन्वय बढ़ाया है। इससे इंडो पैसिफिक में शांति, समृद्धि और स्थिरता सुनिश्चित हो रही है। QUAD इंडो पैसिफिक क्षेत्र के लिए एक कंस्ट्रक्टिव एजेंडा लेकर चल रहा है। इससे QUAD की छवि एक फोर्स फॉर गुड के रूप में और भी सुदृढ़ होती जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
जापान के पीएम फूमियो किशिदा ने कहा है कि हमें आसियान, दक्षिण एशिया के साथ साथ हिंद प्रशांत देशों की आवाज़ ध्यान से सुननी चाहिए ताकि सहयोग को और आगे बढ़ाया जा सके। पूरा जोर QUAD को मजबूत बनाने पर रहा। ऑस्ट्रेलिया के पीएम जो नए बने हैं, एंथनी एल्बनीज ने कहा कि इंडो पैसिफिक रीजन को अधिक व्यापक और लचीला बनाना ऑस्ट्रेलिया की प्राथमिकता है। चीन को घेरने के लिए QUAD देशों ने बड़े प्लान बनाए हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि चीन से इतनी ज़्यादा दिक्कत क्यों है QUAD को। इसका रीजन बहुत बड़ा है, क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन में चीन की अवैध और मनमानी हरकतों को ट्रैक करने की पूरी तैयारी इसलिए की गई है। दरअसल इंडो पैसिफिक रीजन में हर देश चीन की दादागिरी से परेशान है। आप तो देख ही रहे होंगे, हर समय कोई ना कोई उनकी जहाज आपको हिंद महासागर में, प्रशांत महासागर में पकड़ी हुई मिलती है। इस इलाके में चीन अवैध ढंग से मछली पकड़ता है। अवैध तरीके से मछली पकड़े जाने की पंचानवे परसेंट घटनाओं के लिए चीन जिम्मेदार है, जो चीन की कमाई का बड़ा जरिया भी है। चीन फिशिंग बोट्स का इस्तेमाल कर सर्विलांस के लिए भी करता है। सैटेलाइट से नियंत्रित इस सिस्टम से उन फिशिंग बोट्स को ट्रैक किया जा सकेगा, जो QUAD द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा, जो ट्रैकिंग से बचने के लिए सिग्नल ब्लॉक कर देती है। और इसी वजह से चीन भारत और अमेरिका की दोस्ती से परेशान रहता है। इसीलिए आप देखते होंगे कि चाइना एंटी इंडिया और एंटी अमेरिका कैंपेन चलाता रहता है। और चाइना का ये प्रोपेगेंडा एक बार फिर फिर से शुरू तब हुआ था जब ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने 2017 में QUAD को रिवाइव किया और जो बाइडन के प्रशासन में उसे नई धार दी गई। उसके बाद ही चीन बार बार भारत की गुटनिरपेक्ष नीतियों की तारीफ कर रहा है और अमेरिका का जूनियर पार्टनर बनने के विचार का उपहास उड़ा रहा है। लेकिन भारत अब QUAD के ऐतिहासिक भूमिका में नजर आ रहा है।
तो ये थी पूरी जानकारी इस बार के क्वाड सम्मेलन के बारे में। आई होप आपको यहाँ पे बहुत कुछ जानने को और समझने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.